ये वीडियो के वल तुम्हारे इंटर्टेमेंट परपस के लिए तो किरपया करके सांती के साथ देखो तो हे गाइस तो कैसे हैं आप लोग सो गाइस अभी तुम लोग बोल रहोगे कि भाई आज तेरे अंदर पतानी कौन सा कोरोना वाइरस आ चुका है कि तू दिन में दो दो बार वीडियो पोस्ट कर रहा है तो जानकारी के लिए बता दू कि वो वीडियो जो था वो मेरे खुद के लिए था लेकिन ये वीडियो है आप सभी के लिए और इसमें हम उस दिन वाला ही रूट ट्राइ करेंगे लेकिन कुस यूनिक करके और जैसा कि तुमने अगर पहली वाली वीडियो देखा होगा तो उसी के जैसा सेम टू सेम वही गेमपले है तो आज अपन आईसी अप रेक्स चला रहे हैं जिसमें की लाइटिंग कता एकदम जहर टाइप की लगी गई और प्लैटफोर्म में तो लाइट जली रही है बाई मेरे को तो कताई इसमें यही लगता है कि अब इसके गेम के डवलोपर को और भी कोई अपडेट की ज़रत होगी जैसा कि तुमको पता होगा कि पिछले पार्ट में आपन ने 150 किलो मिटर की स्पीट को अचीव किया था लेकिन सिगनल ने हमारी खोल के माल ली और यह वाला क्रोसिंग देखो फिर बाती आते हैं ना आराम से बाई साब कते तो आपन लोग तो राइडर है देख रहे हो रेट सिगनल में भी स्पीड लेकिन कते कुछ भी बोले नाइट के टाइम में ये वाला सिन इस केम का सबसे बेश्ट सिन लगता है मेरे को और गाइस तुम लोग मेरे को नीचे कॉमेंट पर बताओ कि ये आईसी अप रेक्स कोच का लाइटिंग सिस्टम तुमको कैसा लगा अबे चूतिया तू कब से कर क्या रहा है आज तो बिल्कुल मजा ही नहीं यार थोरा मजा तो दिला नहीं यार आज तो बिल्कुल मोडी नहीं है यार वीडियो बनाने का लेकिन क्या कर सकते है बनाना पड़ रहा है अच्छा तू अबे काम कर तू एडिटर और ये वीडियो मेरे को देदे मैं ही बना लेता हूँ सबसे अच्छा अच्छा चल जा आज तू भी जी ले अपनी जिन्दगी छोटू तो हे गाईस तो कैसे हैं आप लोग अबे चूतिया के ढखकन सले तेरो को खाली वीडियो बनाने के लिए बोला गया है ना कि मेरा डायलोग चोरी करने के लिए तो ए बेडियो लोग मैंने तुमको टर्नल नहीं दिखाया इसके लिए मैं तुमको गुफा के अंदर ले जाऊँगा टर्नल के अंदर नहीं ले जाऊँगा तो एक दो तीन चार दस चले गए गुफा के अंदर वैसे कपका चले गए थे? एक बार फेट से एक बार फेट से एक दो दस गुफ़ा के अंदर चली जाए मेरी बस वैसे ट्रेन चला रहे बस नहीं तो बेवड़ा लोग अभी आपन इस जगे से तुमको दिखागा टरनल बतलब गुफ़ा के अंदर कैसे जाया जाता है तो भाई लोग अभी तुमको एक चमतकार देखने को मिलेगा, जी हाँ, एकदम चमतकार और वो चमतकार ये रहा, आपके मुबाईल स्किन वोब है, भाई, असम भाउ, कताई असम भाउ, ओटोमेटिक बंद, जैसर तेजस के कोच के दरवाजे होते ओटोमेटिक बंद, वैस उडाले, उडाले, भाई, मजा उडाले, आज तेरा नमबर है, तो अगर सैड नहीं होता ना, कसम से मैं तेरी पांची कर देता, खोल के बंद माल लिया होता भाई लोग, ये वाले होर्न का साउंड तुमको कैसा लगा, और मेरे को तो यह रियलिस्टिक लगा, जितनी भी बार में इस चूतिय के साथ गाउं गया था, उतने बार तो मेरे को यही वाला साउंड सुनाई दिया तो भाई लोग, जैसा की अमारे पिछले पार्ट में हमारी समापती हुई थी डेड़ सो की स्पीट से, ये नदी के बाद वो ही वाला फिट से आ चुका है, और क्या इस बार आपन ट्रेन को रोक पाएगा अब देखो तुम, मेरे को पता था, इसके लिए मैंने इदर पर पहले ही ब्रेक रूज कर दिया था, और देखते हैं तो भी रुख पाता ही की नहीं ओ भाई, क्या था भाई, रुख गई ट्रेन, भाई साप कता ही जहर, लेकिन देख रहे हो, भाई सूरे उदय भी हो रहा है, अपने ट्रेन भे रुख चुकी है, और क्रोसिंग देख लो कौन से पनोती ट्रेन थी अच्छा, हाई वाली हम सफर थी, ससूर, यही के खातिर हम पेलर गई रहे, पिछले के मुवामा तो भाई, लोग, बस यही वाली क्रोसिंग थी मेन, और ओटमेटिक बंद हो गया था, वो भी बहुत अच्छी बात है, तो बस आज के लिए इतना ही यह बात जान ले, सेर एकी दिन भूका रहे सकता है, चल, निकल पहले फुरसस से, तुम लोगों को नहीं बोला मेनी